Good morning students, आज हम class first हिंदी के part 2 के प्रश्नोतर करेंगे, ये हमारा वीडियो नमबर 11 है Part 2 के प्रश्नोतर क्या उर्ख हैं हमने पिछली वीडियो में कर लिये, अब हम आगे के प्रश्नोतर करेंगे ऀनके हमें अंसर लिखने है, ये हमने चप्टर में से ही ये प्रश्न जो है, वो चप्टर जो पढ़ाता, अमने पारट जो पढ़ाता, उसी पारट में से दिये गए पर्तन कहां रखुट भरतन कहां रखुट नियराएं हैं, देखो फास्ट अकबर क्या चक्झ अकबर अधरक यह लिखा हुआ यह ना, अधरक, मैस्ट भरक्र उदर क्या रखुट अंसर में क्या आएगा, कटहल, जटपट कहां चल। इस पर चल। किस प्रफट तकॉल, सरहद अंसर में क्या आएगा सरहद, क्या मत पकड़, अंसर में आएगा गरधन, किस पर मत चड़, किस पर मत चड़, गरगद, बरतन कहा रख, बरतन कहा रख, इधर, यह प्रिश्ण है, और यह हमने यहां अंसर लिखे है, नेक्ष देखो, चित्र देखकर शब्द बनाईए, यह यहां लिखे हुए और हमें शब्द बनाने हैं जिसमें देखो एक शब्द लिखा हुआ है और दूसरा हमें यहां लिखना है फिर मिलाकर जो बनता है वो हमें यहां लिखना है देखो क्या है ये तो आप पता है आपको क्या है क्या बना हुआ है किसका चित्र बना हुआ है पता है ना आपको ये किसका चित्र बना हुआ है बस का तो यहां बै लिखा हुआ है बै प्लस से मिलाकर क्या बना बस नेक्स्ट ये चित्र देखो रोड ये सड़क जो बोलते हैं ये किस क्या चित्र बना हुए सडक का तो देखो से लिखा हुए से प्लस दे प्लस क्या है सडक मिलके बनेगा से दे क्या बना मिलके सडक नेक्स्ट है देखो चित्रों का शब्दों से मिलान कीजिए मतलब यह चित्र दिये गया है इदर देखो इन चित्रों को हम इन शब्दों से मिलान करेंगे देखो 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 में से मिला की क्या बना थर्मस तो हमने इसको यह थर्मस के मैच कर दिया नेक्स्ट है है वे ने हवन हवन का हो रहा है यह हो रहा है तो इसको हमने यह हवन से मैच कर दिया ठीक है ना यह हवन से हमने इसको मैच कर दिया आपको चित्र में तो हमने इसको बरतन से मैच चित्र दिये गए हैं इनको देखकर ही हमें शब्द बनाने हैं देखो ये क्या है अभी भी पढ़ाता पर नुद्ध तो यहां लिखेंगे सड़क परमत चल ये क्या हर्मस अभी पढ़ाई था हर्मस पकड़ कर चल ये अभी पढ़ाता ना हवन ये लिखेंगे है वे ने हवन कर ये देखो ये चित्र बना हुआ है ये पानी है तो क्या है य नदी पर मत तहल ये क्या है बरतन बरतन ने तु यह लिखेंगे बरतन खन खन मत कर ये क्या है ये नल बना हुआ है नल तु यह लिखेंगे नल तक चल आपको इस प्रकार ये आपकी बुक में श्रिल करने है और अपनी नोट बुक में भी लिखने है